जी नमस्कार, मैं सच्चिदानंद प्रसाद, कृषि वैज्ञानिक, कृषि विज्ञान केंद्र में। मैं अभी कृषि विज्ञान केंद्र के अनुदेशित प्रक्षेत्र पर उपस्थित हूँ और यह मेरा धान का फसल की कटाई हुई है। किसान भाइयों, मुख्य रूप से हमें ये देखना है कि जब हम फसल की कटाई करते हैं तो उस समय ध्यान देने की ज़रूरत होती है। हमें कटाई के समय मॉइस्चर 20 से 22 प्रतिशत रखनी चाहिए और आप दे, ये देखते हैं कि बालियों में 20 से 22 प्रतिशत मॉइस्चर रहता है, लेकिन उसका डंठल जो होता है थोड़ा सा हरा होता है। तो हम कटाई के उपरांत पाँच से छः दिनों तक हम उस जो डंठल तना होता है उसको सूखने दें, ताकि वो पाँच से छः दिनों में सूख जाएगा और पाँच से छः दिनों के बाद हम अपने थ्रेसिंग फ्लो पर इसको बांध करके ले जाएंगे। इसके बाद हम थ्रेसिंग करेंगे थ्रेसर के द्वारा। जब आप थ्रेसर के द्वारा थ्रेसिंग करेंगे तो हमें ये भी ध्यान देने की ज़रूरत होगी कि हमारा प्रॉपरली पूरा दाना निकल पा रहा है या नहीं निकल पा रहा है, तो उसके आरपीएम पे ध्यान देने की ज़रूरत होगी। 1500 पीपीएम आरपीएम पे अगर हम रखेंगे, 1500 आरपीएम पे, तो हमारा दाना और भूसा जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से अलग होगा, दाना बिल्कुल फ्रेश होगा। कभी-कभी क्या किया किया जाता है कि आरपीएम को बढ़ा दिया जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि दाना जो है टूट जाता है। ये समस्याएं आती हैं। तो किसान भाइयों, बिल्कुल सही आरपीएम रखें, 1500 आरपीएम, और दाना आपका बिल्कुल सही रूप में निकलेगा। आप देख लीजिए, चेक कर लें उस समय कि दाना हमारा कितने आरपीएम पे निकल रहा है, और दाना जब निकल जाएगा और भूसा बाहर हो जाएगा तो उसका मूल्य भी आपको बाज़ार में अच्छा मिल पाएगा। धन्यवाद।